चलो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, क्या देखेंगे अपन आज, Value of Supply, यानी कि सेक्शन 15 ऑफ सीजीएसटी एक्ट पढ़ेंगे और Value of Supply को लेके जितने भी आपके रूल्स हैं उन सबको अपन आज स्टडी करेंगे। सबसे पहले सेक्शन 15 बोलता है कि आपका जो Value of Supply, आपका जो Value of Supply वो रहेगा आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू। क्या रहेगा? ट्रांजैक्शन वैल्यू। जो भी वैल्यू पे आप लोगों ने ट्रांजैक्शन किया उसको हम लोग आपका Value of Supply मान लेंगे। लेकिन भाई दो बातों को एकदम ध्यान रखना। कौन सी दो बातें? सबसे पहले सप्लायर और रेसिपिएंट जो है ना, इनका कोई आपस में रिलेशन नहीं रहना चाहिए, यानी कि ये रिलेटेड पर्सन्स नहीं होने चाहिए। और कंडीशन नंबर 2, प्राइस आपका सोल कंसिडरेशन रहना चाहिए। जैसे कि मैं एक शॉप में गया, मैंने उससे मोबाइल लिया, मैं क्या बोला, भैया मोबाइल दो, बोला साठ हजार रुपए दो, तो यहाँ पे मोबाइल लिया, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज दिया, ट्रांजेक्शन खत्म हो गया, है ना। यानी कि प्राइस सोल था, साठ हजार रुपए सोल कंसिडरेशन था। ऐसा नहीं होना चाहिए मैं उसको बोलूंगा भैया मोबाइल दो, वो बोलेगा सेवेंटी थाउजेंड, मैं बोलूंगा एक काम करो ना सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज आप ले लो और मैं आपका आईटीआर फाइल करके देता हूँ। यहाँ पे सिक्सटी फाइव थाउजेंड मेरा जो प्राइस है वो सोल कंसिडरेशन नहीं है, समझा आपको? ठीक है। फिर अगला पॉइंट क्या आता है, inclusions in value of supply. ये जो बातें अभी अपन पढ़ेंगे पांच पॉइंट्स, ये आपके Value of Supply में ऐड होती है, इंक्लूड होती है। मतलब ये जो पांच बातें इसके ऊपर भी आप लोगों को gst पे करना पड़ता है। सबसे पहले any taxes, duties, fees, charges levied under any law for the time being in force other than this act, यानी कि अगर gst छोड़ के गवर्नमेंट ने, सॉरी सप्लायर ने आपसे कोई भी टैक्स लिया रहेगा, फिर हो सकता है म्युनिसिपैलिटी टैक्स हो, फलाना ढिमकाना टैक्स, कोई भी टैक्स उसने अगर आपसे लिया तो वो अमाउंट के ऊपर भी gst आएगा, उसके ऊपर भी gst आएगा। यहाँ पे पॉइंट को लिख दो एक्सेप्ट टीसीएस, यानी कि अगर टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स है तो उसके ऊपर आपका gst नहीं आता है, ठीक है। फिर दूसरा पॉइंट आता है any amount that supplier is liable to pay but has been paid by recipient. यानी कि ऐसे एक बात समझो, यहाँ पे आप लोगों का एक इवेंट ऑर्गेनाइज हो रहा था, ये इवेंट का काम आप लोगों ने दिया था पप्पू पार्टी वाला को। किसको काम दिया था? पप्पू पार्टी वाला, और ये थे आप। तो पप्पू पार्टी वाला के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट कितने का हुआ था? लेट से तीस लाख। कितने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था? थर्टी लाख। आपने पप्पू पार्टी वाला को बोला मेरी शादी है, मेरे को इधर ये सब करके दे, वो बोला ठीक है तीस लाख रुपए आपका बिल होगा। और उसके बीच में पप्पू पार्टी वाला को इधर लेट से एक डीजे, डीजे अमोल, उसको पेमेंट करने का था, कितना था? तीन लाख। तो पप्पू पार्टी वाले ने क्या बोला आपको कि एक काम करो, ये जो पेमेंट मुझे डीजे पार्टी वाला को कर, डीजे अमोल को करना है। कौन बोल रहा है आपको? पप्पू पार्टी वाला। क्या बोल रहा है कि यार भाई मेरे को ना डीजे अमोल को एक पेमेंट करने का था 3 लाख, तो मेरे भी आपका तू कर दे, मेरे भी आपका तू पेमेंट कर दे, मैं देखो फिर 27 लाख रुपए का ही बिल इश्यू करूंगा। तो ये ट्रांजैक्शन जो पप्पू पार्टी वाला और आपके बीच में हो रहा है, इसका Value of Supply कितना आएगा? तो आपका बिल कितने का हुआ अभी? 27 लाख प्लस 3 लाख आपने पप्पू पार्टी वाला के ऊपर से पे किया था, तो टोटल हो जाएगा 30 लाख रुपीस। कितना हो जाएगा? 30 लाख रुपीस। क्लियर है? चलो नेक्स्ट, किसकी बात कर रहे हैं अभी? इंसिडेंटल एक्सपेंसेस। किसकी बात चालू है? इंसिडेंटल एक्सपेंसेस, यानी कि आपका जो मेन सप्लाई उसके साथ में कोई और खर्चा होना। यानी कि मान लो आप लोगों ने कल जाके एक गिफ्ट खरीदा, क्या खरीदा? गिफ्ट। गिफ्ट कितने का था? लेट से 1000 रुपीज। अभी उसके ऊपर आप लोगों ने पैकिंग करके लिया, क्या करके लिया? या तो पैकिंग करके लिया, या तो कमीशन पे किया, या तो ब्रोकरेज पे किया। वो कितने का हुआ? 200 रुपीज। तो इस केस में ये था आपका प्रिंसिपल सप्लाई, बट ये उसके साथ जो एडिशनल था, जो इंसिडेंटल था, उसके ऊपर भी gst आएगा। यानी कि यहाँ पे आपका Value of Supply gst के लिए कितना होगा? 1000 प्लस 200 रुपीज एडिशनल, यानी कि 1200 रुपए। ठीक है। उसके बाद में आता है एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन। एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन यानी कि जो भी आप लोगों के लेट पेमेंट के लिए आपको इंटरेस्ट बोलो, लेट फी बोलो, पेनल्टी बोलो, ये जो पे करना पड़ा वो भी आपके Value of Supply के अंदर इंक्लूड होगा। और last but not least, subsidies directly linked to the price if received from any person other than government. इसका क्या मतलब है? देखो, अगर आप लोगों को एक आधी मशीनरी परचेस करने की है और उसके लिए आपको क्या मिल रही है? सब्सिडी। क्या मिल रही है? सब्सिडी। तो सब्सिडी आपको कौन प्रोवाइड कर रहा? या तो आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रहा, नहीं तो अदर्स। अगर गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया तो इसको आपने प्राइस में इंक्लूड नहीं करने का, प्राइस में इंक्लूड नहीं करने का। हाँ, अगर ये अदर्स से मिल रही है तो चेक करो, is it linked to price, is it linked to price, यानी कि जो सब्सिडी आपको मिल रही है ना वो सीधा प्राइस से लिंक होके मिल रही है। अगर यस तो उसको आप लोग प्राइस में इंक्लूड करोगे, अगर नो रहा तो आप लोग उसको प्राइस में इंक्लूड नहीं करोगे। क्लियर है यहां तक? चल बढ़ेंगे आगे। एक काम करो, इसका अगर आपको कोई स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है तो आप लोग लेके रख दो। एक 10 सेकेंड्स का टाइम दे रहा हूं मैं आपको।
चलो बढ़ेंगे आगे। फिर आता है exclusions in determination of value of supply. Exclusions यानी कि ये बातें आपके Value of Supply से एक्सक्लूड की जाएंगी। कौन सी कौन सी बातें? तो इसके अंदर आता है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका डिस्काउंट। क्या रहता है? डिस्काउंट। तो डिस्काउंट के अंदर ये क्या बोलते हैं, इज डिस्काउंट नोन, अच्छा डिस्काउंट सॉरी डिस्काउंट के अंदर सबसे पहले बोलते हैं एट टाइम ऑफ सप्लाई, यानी कि जब आप लोग सप्लाई कर रहे हो उसी टाइम पे आपको मालूम है कि इतना डिस्काउंट मिलने वाला है और उसको आप लोगों ने रिकॉर्ड किया है आपके इनवॉइस के अंदर, यानी कि आपका जो इनवॉइस बना है उसमें आपने लिखा एट्टी थाउजेंड का मोबाइल थर्टी थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट, मतलब जब सप्लाई कर रहे थे तभी आपने उसके ऊपर डिस्काउंट दे दिया, तो इसको आपके वैल्यू में ऐड नहीं करना है, वैल्यू में ऐड नहीं करना है, मतलब इसको क्या करोगे आप लोग, एक्सक्लूड करोगे। क्या करोगे? एक्सक्लूड करोगे। और डिस्काउंट आफ्टर सप्लाई दे रहे हो, आज आप लोगों ने सप्लाई कर दिया और तीन महीने बाद उसके ऊपर डिस्काउंट दे रहे हो, तो was it known at the time of supply? जब आप लोगों ने ओरिजिनल सप्लाई किया था तब क्या पता थी क्या यह बात कि तीन महीने बाद ये डिस्काउंट रिवर्स होगा? तो दो बात, यस मालूम था, नो मालूम नहीं था। अगर ये नो है कि मालूम नहीं था तो इसको आप लोग एक्सक्लूड नहीं करोगे, एक्सक्लूड नहीं करोगे। बट अगर आपको मालूम था कि तीन महीने बाद इतना डिस्काउंट मिल सकता है तो पूछो is the ITC reversed by recipient, मतलब जो भी सप्लाई आप लोगों ने किया अगर रेसिपिएंट ने उसका आईटीसी क्लेम किया मतलब उसको फायदा हो गया, तो तुम्हारा जो रेसिपिएंट है उसको बोलना कि देख मैंने देखो ओरिजिनल चीज बेची थी एक हजार रुपए की, वो बोलेगा हाँ। मैंने तेरे से सौ रुपए का टैक्स दिया था, वो बोलेगा हाँ। बोलेगा अभी मैं देखो हजार रुपए के ऊपर दो सौ रुपए का डिस्काउंट दे रहा हूँ, बोलेगा ठीक है, तो तूने थाउजेंड के बदले हंड्रेड रुपीज का आईटीसी क्लेम किया है, तो अभी मैं दो सौ रिवर्स कर रहा, तो तू उसका प्रोपोर्शनेट ट्वेंटी रुपीज को भी रिवर्स कर। अगर उसने उसको रिवर्स किया, यस, अगर उसको रिवर्स किया तो उसको आप लोग वैल्यू में से एक्सक्लूड करोगे। अगर वो बोला मैं आईटीसी को रिवर्स नहीं करने वाला तो आप लोग उसको वैल्यू में से एक्सक्लूड नहीं करोगे। समझा क्या? जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ समझा क्या, और अगर समझा रहेगा तो फटाक से इसके।
चलो सर, रिलेटेड पर्सन मतलब कौन? तो देखो या तो वो ऑफिसर है, नहीं तो डायरेक्टर है एक दूसरे के बिजनेस के अंदर, या तो उनको लीगली रिकॉग्नाइज एज पार्टनर बोला है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय है, या तो डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली ओन कर रहे, कंट्रोल कर रहे, नहीं तो होल्ड कर रहे 25% और मोर शेयर होल्डिंग का, या तो one of them is directly और इनडायरेक्टली कंट्रोलिंग द अदर, या तो दोनों मिलके किसी थर्ड पर्सन को कंट्रोल कर रहे हैं, नहीं तो थर्ड पर्सन इन दोनों को कंट्रोल कर रहा है। लास्ट में आता है मेंबर्स ऑफ सेम फैमिली। अच्छा भैया फैमिली मतलब कौन gst के लिए? तो देखो इधर क्या बोलते हैं अपन, स्पाउस प्लस चिल्ड्रन, ये आपकी फैमिली कब है? हमेशा। बट अगर जो आपके पेरेंट्स है प्लस आपके ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आपकी फैमिली कब हमेशा कभी बनेगी? When they are wholly और मेनली डिपेंडेंट ऑन यू। ठीक है, चलो फिर उसके बाद में आता है रूल्स। रूल नंबर 27 क्या बोलता हूं कि where consideration is not wholly in money. आप एक बंदे के पास गए, आपने बोला भैया एक मोबाइल दो, बोला ये लो 60,000 का मोबाइल। आप बोले कि एक काम करना, तू 58,000 का इनवॉइस कर दे, मैं तेरा आईटीआर फाइल करके देता हूँ, मैं तेरी कंपनी इनकॉर्पोरेट करके देता हूँ, या मैं और कुछ भी देखो चीज देता हूँ। तो यहाँ पे 58,000 सिर्फ कैश आपका खत्म नहीं हो गया, उसके बाद में भी आपने और कुछ दिया, तो आपका वैल्यूएशन किसके हिसाब से होगा? रूल 27। रूल 27 सबसे बोलता, सबसे पहले क्या होता, ओपन मार्केट वैल्यू ले लो आपके मोबाइल का। ओपन मार्केट वैल्यू मिल रहा था कितना, 60,000, उसको ले लो। अगर ओपन मार्केट वैल्यू अवेलेबल नहीं है तो total sum of consideration in money, आपने उसको कैश में कितना दिया था, 58,000 plus any amount in money as equivalent to consideration not in money. मतलब आपने उसको क्या बोला, 58,000 कैश ले लो, मैं आपका आईटीआर फाइल करके देता। अगर ये आईटीआर आपने और बाहर किसी का फाइल किया रहता तो लेट से आपने उससे 5,000 लिए रहते, तो आपका Value of Supply कितना हो गया, 63,000। कितना हो गया, 63,000। और अगर इन दोनों के हिसाब से आप लोग डिटरमाइन नहीं कर पाए तो जो लाइक काइंड एंड क्वालिटी के गुड्स है उसके हिसाब से Value of Supply को डिटरमाइन कर लो। और अगर वो भी पॉसिबल नहीं है तो किसमें जाओ, रूल 30 और रूल 31 in that order. In that order मतलब पहले रूल 30 के हिसाब से जाओ, उससे भी नहीं हो रहा तो रूल 31 के हिसाब से निकाल लो। ठीक है, चलो उसके बाद में रूल 28 क्या बोलता कि ये जो सप्लाई हो रहा है ना, ये डिस्टिंक्ट पर्सन के अंदर हो रहा, बट ये एजेंट छोड़ के, एजेंट छोड़ के कौन है ये आपका डिस्टिंक्ट पर्सन है, नहीं तो रिलेटेड पर्सन है। अरे ये तेरा खुद का रिलेटेड पर्सन है, तू तो प्राइस को कितना आराम से मैनिपुलेट कर सकता। तो जो प्राइस पे तुम लोग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं हम उसके ऊपर भरोसा नहीं करने वाले, हम हमारी प्राइस बताएंगे कैसे कैलकुलेट करने का है रूल 28 के हिसाब से, और तुमने Value of Supply उसी के हिसाब से निकालने का। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे अपन, सबसे पहले क्या ले लो, open market value of supply. देख ये मोबाइल की कॉस्ट सिक्सटी थाउजेंड है, कितने की है? सिक्सटी थाउजेंड। बट तू तेरे स्पाउस को बेचा, तूने कितने में बेचा? दस हजार। वो स्पाउस से तेरे को घर पे रहने का, तू डर गया उससे, इसके लिए तूने उसको दस हजार कोट किया। बट तू मार्केट में बेचता तो कितना पैसा लेता? तो बोले साठ हजार लेता। तो तेरा Value of Supply मानने का साठ हजार, कितना मानने का? साठ हजार। अगर वो अवेलेबल नहीं है तो लाइक काइंड एंड क्वालिटी का देख लो मार्केट के अंदर। अगर वो चीज जो तुमने एक्सक्लूसिवली स्पाउस को दिया है वो मार्केट में नहीं मिल रहा, तो उसका लाइक काइंड एंड क्वालिटी की चीज जो भी गुड्स की बात कर रहा मैं वो रहेगा, उसका प्राइस ले लो। अगर वो भी नहीं रहेगा तो रूल थर्टी या फिर रूल थर्टी वन को फॉलो कर लो, ठीक है। हाँ, बट अगर goods are intended for further supply as such by recipient, value at the option of supplier be an amount equivalent to 90% of price charged for the supply of goods of like kind and quality by recipient to his customer not being a related person. यानी कि यहां पे था एक सप्लायर, यहां पे इसने सप्लाई किया रेसिपिएंट को, ये दोनों कौन है? ये दोनों कौन है? रिलेटेड पर्सन। कौन है? रिलेटेड पर्सन। और बाद में ये जो सप्लाई हुआ लेट से प्रोडक्ट ए का, अभी ये जो है ना ये बाकी के कस्टमर को आपका प्रोडक्ट ए वैसे का वैसे बेचने वाला है। कौन बेचने वाला है? रेसिपिएंट। तो क्या बोलते हैं रेसिपिएंट, तू ये मार्केट में कितने के अंदर बेचने वाला है? वो बोलता है दस हजार। उसने क्या बोला? दस हजार। तो दस हजार का नाइन्टी परसेंट कितना आता? नौ हजार। तो ये जो सप्लाई हुआ था ओरिजिनल सप्लायर और ओरिजिनल रेसिपिएंट के बीच में, उसका Value of Supply कितना कंसीडर करने के लिए बोल दिया? नौ हजार रुपए आप उसको कंसीडर कर लो। ठीक है भैया, चलो बढ़ेंगे आगे। अगला पॉइंट बोलता है recipient is eligible for input tax credit, value declared in invoice shall be deemed to be the open market value of goods or services. एकदम ध्यान से समझना, अगर ये रेसिपिएंट को ये परचेस का पूरा आईटीसी मिलने वाला है, पूरा आईटीसी मिलेगा, तो ये बंदे ने ये बंदे को जो इनवॉइस में वैल्यू दिया उसको मानेंगे मार्केट वैल्यू। अब एक बात को समझो, क्या बोल रहे हैं कि सप्लायर ने किसको दिया? रेसिपिएंट को। लेट से प्रोडक्ट था साठ हजार का, कितने का था? साठ हजार। एंड इन्होंने इनवॉइस किया लेट से फाइव थाउजेंड का, कितने का? फाइव थाउजेंड का। इसको पूरा आईटीसी मिलने वाला है। तो क्या बोलता है रूल ट्वेंटी एट कि फाइव थाउजेंड को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मान लो। सर साठ हजार की चीज उसने तो मैन्युपुलेट करके पांच हजार बताया, गवर्नमेंट को फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज के टैक्स के ऊपर प्रॉब्लम, अ, लॉस हो जाएगा, फिर भी गवर्नमेंट ये बात को कैसे एग्री करता? तो कंसेप्ट को समझो।
अगर सप्लायर ने रेसिपिएंट को 60,000 में बेचा रहता, कितने में? 60,000, तो रेसिपिएंट ने आईटीसी कितने का क्लेम किया रहता था? लेट्स से gst 10% है, तो ये क्लेम किया रहता था 6,000 रुपीस का। कितने का? 6,000। और इमेजिन करो इसने इसको आगे सप्लाई किया 80,000 में, कितने में सप्लाई किया? 80,000 में। तो इसके ऊपर टैक्स पेएबल कितना आता? टैक्स पेएबल कितना आता? 8,000। तो इसने 6,000 का क्रेडिट यूज किया रहता, 2,000 रुपीस का आईटीसी क्लेम किया रहता। तो गवर्नमेंट को रेसिपिएंट ने 2,000 टैक्स पे किया रहता और सप्लायर ने 6,000, तो गवर्नमेंट को कितना मिल गया टोटल? 80,000, सॉरी कितना मिल गया? 8,000 रुपीस का गवर्नमेंट को टैक्स मिल गया। अभी इमेजिन करो यही चीज, सप्लायर ने रेसिपिएंट को इनवॉइस कितने का इशू किया? 5,000। रेसिपिएंट ने इसको सप्लाई कितने का किया? 80,000, gst 10% से, तो रेसिपिएंट को अभी टैक्स पेएबल कितना आया? 8,000। अभी इसका वो आईटीसी कितना क्लेम करेगा? 500। मतलब अभी रेसिपिएंट टैक्स कितना पे करेगा? 7,500। गवर्नमेंट को टैक्स कितना मिला? ये देखो 7,500 रेसिपिएंट से मिल गया और यहाँ पे 500 रुपीज सप्लायर से मिल गया। गवर्नमेंट को टैक्स कितना मिल गया? 8,000 रुपीज पूरा टैक्स मिल गया। तो when recipient is eligible for complete ITC, ये जो भी Value of Supply बिल के अंदर डिक्लेयर करेंगे उसी को मेरा gst के लिए Value of Supply कंसीडर करने का। क्लियर है सबको? चलो लगा दो इसका एक फोटो लेके रख लो आप लोग, स्क्रीनशॉट। तुरंत बढ़ेंगे अगले पॉइंट पे। चलो फिर अगला पॉइंट आता है कि अगर आप लोगों ने सप्लाई किया एजेंट के थ्रू, किसके थ्रू सप्लाई कर रहे हो आप लोग? एजेंट के थ्रू सप्लाई कर रहे हैं, तो open market value of the goods being supplied at the option of supplier be 90% of the price charged for the supply of goods of like kind and quality by the recipient to his customer not being a related person where goods are intended to be further supply. मतलब क्या बोलते हैं देखो, सबसे पहले ये प्रिंसिपल ने सप्लाई किया एजेंट को। किसने सप्लाई किया? प्रिंसिपल ने। किसको सप्लाई किया? एजेंट को। तो क्या बोलते हैं कि इसका या तो ओपन मार्केट वैल्यू ले लो, या तो अगर एजेंट इसको फर्दर सप्लाई करने वाला है तो वो फर्दर सप्लाई का 90% ले लो, तुम्हारी मर्जी, तुम्हारे को कितना वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेने का, ठीक है। और अगर उसके हिसाब से भी नहीं कर सकते तो रूल 30, रूल 31 को फॉलो करो, ठीक है।
चलो रूल 30 क्या बोलता, value of supply based on cost. बोलते कि देख, देखो सेक्शन 15 से निकालते नहीं आया, सेक्शन 27, 28, 29 इतना दिया तेरे फायदे के लिए, देखो वो भी निकालते नहीं आया ना, तो सीधी एक बात कर, तेरा जो भी प्रोडक्शन का कॉस्ट है ना, प्रोडक्शन का कॉस्ट उसका 110% तू सेलिंग प्राइस मान ले। मतलब समझ, अगर तूने चीज बनाई 5000 रुपीज की, चीज बनाने को तेरा खर्चा कितना आया 5000, तो इसको 110% से मल्टीप्लाई कर, यानी कि 5500 में बेच दे, यानी कि 500 रुपए का तेरा प्रॉफिट कंसीडर कर ले, उसको तू Value of Supply डिक्लेयर कर दे। कौन बोलता? रूल 30। कौन बोलता? रूल 30। अच्छा सर कॉस्ट भी नहीं पता तो रूल 31 थक जाता। रूल 31 क्या बोलता मालूम है क्या? तो है ना, तू कोई भी रीजनेबल मींस को फॉलो कर। किसको फॉलो कर? कोई भी रीजनेबल मींस को फॉलो कर, बट प्लीज यार एक बार तू डिसाइड कर ले तेरा क्या है Value of Supply और हमारे को टैक्स दे दे। समझा गया? चलो उसके बाद में provided that in case of supply of service supplier may opt for this rule ignoring section 30, in ignoring rule 30। किसकी बात चालू है? इसकी। रूल 31 में क्या बोलते हैं कि अगर तुम लोग सप्लाई ऑफ सर्विस कर रहे हो तो तुम लोग तुम्हारे कॉस्ट इनटू 110% को इग्नोर करके कोई भी रीजनेबल मीन से तुम्हारा Value of Supply डिटरमाइन कर सकते हो। चलो बढ़ेंगे आगे, किसकी बात चालू है? Value of supply in case of lottery, betting, gambling and horse racing. तो इधर सबसे पहले क्या बोलते हैं कि अगर ये लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग तुम्हारा, देखो value of supply of lottery, betting, gambling क्या माना जाएगा, 100 divided by 128 of the face value of ticket और price notified in official gazette whichever is higher, whichever is higher. तो समझो तुम्हारा टिकट उधर मेंशन था, टिकट का फेस वैल्यू है 10,000 और ऑफिशियल गैजेट में प्राइस है लेट से 11,000। तो कैलकुलेशन किसके बेसिस पे होगा? यहाँ पे होगा 11,000 के बेसिस पे, और यहाँ पे ये है लेट से 9,000 और यहाँ पे ये है 7,000, तो फेस वैल्यू कितना है 7,000। अभी टैक्सेबल वैल्यू कैसे निकालोगे दोनों केस में? आप इसको मल्टीप्लाई करोगे 100 से, डिवाइड करोगे 128 से। लॉजिक को समझो जरा। अगर मैंने एक चीज 100 रुपए की खरीदी और 28 रुपीज का टैक्स लगा तो टोटल प्राइस कितना हो गया 128। अभी ये टोटल प्राइस तुम्हारा यहाँ पे दिया हुआ है, है ना, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो। इधर समझो मैंने लिख दिया 11,000, तो ये अमाउंट कैसे डिटरमाइन करूंगा मैं? 11,000 मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइडेड क्या करूंगा मैं 128 से। समझा क्या? चलो बढ़ेंगे आगे। फिर आता है रूल 32, क्या बोलता है? Value of supply in respect of certain supplies के लिए एग्जैक्ट बोला है कि Value of Supply तुम लोग क्या फॉलो करोगे। सबसे पहले किसकी बात चालू है?
देखो सबसे पहले बात चालू है परचेस और सेल ऑफ फॉरेन करेंसी। तुम लोग फॉरेन करेंसी को बाय और सेल कर रहे हो, तो सबसे पहले क्या तुम्हारा करेंसी एक्सचेंज फ्रॉम और टू इंडियन रुपीस, यानी कि डॉलर टू रुपीस या तो रुपीस टू डॉलर या तो rouble to rupees, rouble to rupees, rupees to rouble, कोई भी, बट एक करेंसी या तो बाय या तो सेल, या तो बाय या तो सेल, कुछ तो भी एक के अंदर तुम्हारा क्या आना चाहिए, इंडियन रुपी। क्या आना चाहिए, इंडियन रुपी। तो Value of Supply कैसे डिटरमाइन करोगे, जो तुम्हारा बाइंग रेट और सेलिंग रेट का डिफरेंस है, जो तुम्हारा बाइंग रेट और सेलिंग रेट का डिफरेंस है आरबीआई के कंपैरिजन में, उसको मल्टीप्लाई करो तुम्हारे टोटल यूनिट ऑफ करेंसी के साथ, उसको हम लोग तुम्हारा मानेंगे Value of Supply. क्या मानेंगे इसको, Value of Supply. बट हाँ, अगर आरबीआई का रेट इंडियन करेंसी का उस पर्टिकुलर करेंसी के लिए, मान लो कोई, अ, तुर्कमेनिस्तान की एक करेंसी है, उसका डायरेक्ट रुपीस के साथ रेट नहीं रहता, उसका डायरेक्ट रुपीस के साथ रेट नहीं रहता, तो जो भी तुम्हारा कन्वर्जन हुआ है उसका वन परसेंट, जो भी कन्वर्जन हुआ है उसका क्या बोल रहे हैं, one percent of the gross amount of Indian rupees. तूने किसमें कन्वर्ट किया, क्या किया मेरे को मत बता, बट तेरा टोटल करेंसी कितना आ रहा इंडियन रुपीस में, उसका वन परसेंट हम लोग मान लेंगे Value of Supply. कितना परसेंट Value of Supply को मानेंगे, वन परसेंट। ठीक है, अभी कोई भी करेंसी तेरी इंडियन रुपीस में चेंज नहीं हो रही, मतलब तूने क्या किया, डॉलर को कन्वर्ट कराया यूरो में, किधर कराया, इंडिया में। तो सबसे पहले क्या होते हैं कि देख, अगर तूने डॉलर को रुपीस में कराया रहता, डॉलर को किसमें कराया रहता, रुपीस, या तो यूरोस को रुपीस में कराया रहता, इन दोनों का जो भी क्या आता, इन दोनों का, इन दोनों का जो भी लोअर आता, लोअर आता इंडियन रुपीस में, उसका वन परसेंट। मतलब अगर दो करेंसी एक्सचेंज हो रही है जिसके अंदर इंडियन रुपीस का कोई लेना देना नहीं है, तो उसका क्या बोलना है कि तू पहले इसको इंडियन में चेंज करवा, इंडियन रुपीस में चेंज करवा। अच्छा, अगर तू इसको इंडियन रुपीस में चेंज करवाता तो कितना पैसा मिलता, तो दोनों में का जो भी लोअर है तेरे हिसाब से जो लोअर है ना वो, उसका वन परसेंट हम लोग मान लेंगे Value of Supply. ठीक है, चलो हाँ, या तो तेरे को सीधा हम लोग क्या ऑप्शन देते, देख अगर तेरा करेंसी वन लाख रुपीस तक है, किधर तक करेंसी तू चेंज करा रहा वन लाख, तो वन परसेंट जितना भी अमाउंट है उसको हमारे को दे दे। कितना दे दे, वन परसेंट। हाँ, बट मिनिमम कितना रहना चाहिए, टू फिफ्टी। मिनिमम कितना, टू फिफ्टी। अगर ये अमाउंट तेरी वन लाख से लेकर टेन लाख है तो one thousand and half percent of the amount exchange, एक लाख से दस लाख का पॉइंट फाइव परसेंट और एक लाख तक जो ऊपर वन परसेंट आ रहा वन थाउजेंड उतना दे दे। और अमाउंट ये दस लाख के ऊपर है, अमाउंट किसके ऊपर है, दस लाख, तो five thousand five hundred and one tenth of a percent, one tenth of a percent मतलब कितना, पॉइंट वन परसेंट ग्रॉस अमाउंट का दे दे, सब्जेक्ट टू मैक्सिमम सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, ये मैक्सिमम किधर तक है, सिक्सटी थाउजेंड। अब इसका मतलब समझो, देखो अगर जिंदगी में कुछ नहीं है तो क्या करने का, लाइन मारने की, ऐसे सैमसर बोलते हैं हमारे। देखो ये लिमिट आ गई जीरो, ये लिमिट आ गई वन लाख, ये लिमिट आ गई टेन लाख, ये आ गया अबव। अभी मेरे को करेंसी चेंज करानी है यहाँ पे फोर्टी लाख। कितना करेंसी चेंज कराना है, फोर्टी लाख। तो सबसे पहले क्या बोलते हैं मालूम है क्या, कि ये जो सर आपका मार्जिन है ना, ये मार्जिन देखो इधर एक मार्जिन आ गया, अरे ऐसा कैसा हो गया, देखो इधर एक मार्जिन आ गया, फिर इधर दूसरा मार्जिन आ गया, फिर इधर और एक मार्जिन आ गया, है ना। तो क्या बोलते हैं सबसे पहले यहाँ पे ना तुम हमारे को टेन परसेंट टैक्स दो, सॉरी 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 टेन नहीं बोलते ना भैया, कितना बोलते हैं, वन परसेंट दे दो। यहाँ पे जो भी ट्रांजेक्शन हो रहा जीरो पॉइंट फाइव परसेंट हमें दे दो, और ये जो डिफरेंस है ना उसका हमें सिर्फ पॉइंट वन परसेंट दो, उसका कितना दो, सिर्फ पॉइंट वन परसेंट। यानी कि देखो वन लाख का वन परसेंट कितना आता, वन थाउजेंड हमें दे दो। फिर ये कितना बचता गैप, ये गैप कितना है, टेन लाख माइनस वन लाख नाइन लाख, उसका पॉइंट फाइव परसेंट दे दो, साढ़े चार हजार दे दो। और ये गैप कितना है, थर्टी लाख, उसका ना पॉइंट वन परसेंट हम मांग रहे, उसका पॉइंट वन परसेंट हम मांग रहे, मतलब कितना, तीन हजार। तो टोटल कितना हो गया ये मेरा आठ हजार पांच सौ। इसको कंसीडर करने का Value of Supply, क्या मानेंगे इसको, Value of Supply. क्लियर है क्या? बट एक बात को याद रखना, अगर ये चीज तुमने साल के बीच में एक बार फॉलो की तो तुम लोग ऑप्शन ए को एक्सरसाइज नहीं कर सकते, फिर कंटिन्यूस तुम्हारा Value of Supply ये बी वाला पार्ट यानी कि जो अपन ने अभी स्लैब देखा उसके हिसाब से होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में तुम लोग क्या कर रहे हो, बुकिंग ऑफ टिकट्स। क्या कर रहे हो, टिकट का बुकिंग कर रहे हो। भाई कहीं तो घूमने जा रहे प्लेन से, तो या तो तुम लोग डोमेस्टिक से जाओगे नहीं तो इंटरनेशनल से जाओगे। किधर गए रे भैया, हाँ, या तो डोमेस्टिक से जाओगे नहीं तो इंटरनेशनल से जाओगे। तो अगर तुम लोग डोमेस्टिक में जा रहे हो, तुम लोग डोमेस्टिक में जा रहे हो, तो जो भी टिकट के ऊपर बेसिक फेयर लिखा है, एडिशनल वगैरह नहीं, बेसिक फेयर लिखा है ना, जो भी उसका बेसिक फेयर लिखा है उसका फाइव परसेंट। देखो डोमेस्टिक के लिए कितना, डोमेस्टिक के लिए बेसिक फेयर का फाइव परसेंट Value of Supply मानेंगे। और भैया कहीं इंटरनेशनल विदेश जा रहे हो तो कितना मानोगे, टेन परसेंट। कितना मानोगे, टेन परसेंट ऑफ बेसिक फेयर को आप लोग मानोगे आपका Value of Supply. क्लियर है? चलो उसके बाद में आता है आप लोग किस कौन से बिजनेस के अंदर हो, लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस। किसके अंदर हो आप लोग, लाइफ इंश्योरेंस का बिजनेस के अंदर हो, एलआईसी वगैरह का।
तो अभी देखो, सबसे पहले अगर मेरे को मालूम है कि मैं कुछ पैसा इन्वेस्ट करने वाला हूं, मतलब समझो अगर आप लोगों ने पॉलिसी निकाली दस हजार की और मैं आपको बोला सर आठ हजार की मैं आपकी रिस्क कवर कर रहा और दो हजार रुपए में आपका इन्वेस्ट करने वाला हूं, तो मेरा Value of Supply क्या बोलते हैं, gross premium charge reduce by amount allocated to investment if such amount is intimated to policy holder. मतलब मैंने आपसे दस हजार रुपए का प्रीमियम लिया और मैं आपको बोला कि मैं आठ हजार रुपए में आपकी रिस्क कवर कर रहा, दो हजार रुपए में इन्वेस्ट करने वाला हूं आपके बिहाफ पे, तो आपका Value of Supply बन जाएगा आठ हजार रुपए, यानी कि एट थाउजेंड रुपीज। क्लियर है? चलो उसके बाद में मैंने सिर्फ तुम्हारे को क्या बोला, सिंगल प्रीमियम एन्युटी पॉलिसी। मैंने बोला कि मैं आपको बीस साल का लाइफ कवरेज दे रहा हूं, आपने मेरे को पैसा देने का लेट से फाइव लाख रुपीस। कितना पैसा मांगा मैंने आपसे, फाइव लाख। और मैं क्या बोला आपको, ट्वेंटी इयर्स का मैं आपको इंश्योरेंस दे रहा। आपने बोला अगर मेरे को बीस साल बाद कुछ नहीं हुआ तो, मैं बोला तो तेरे को पैसा रिटर्न दे दूंगा। कितना, दस लाख। मतलब यहां पे मैं सिर्फ आपकी रिस्क कवर नहीं कर रहा, मैं आपको रिवॉर्ड भी देने वाला हूं, मैं आपको रिवॉर्ड भी दूंगा बीस साल बाद। मैं आपको बोल नहीं रहा कि मैं पैसा इतना रिस्क के लिए डाल रहा, इतना इन्वेस्ट कर रहा। मैंने आपसे सिर्फ एक अमाउंट ले लिया, एक ही प्रीमियम लिया, हर साल भी नहीं ले रहा, एक ही बार प्रीमियम लिया मैंने आपसे। कितनी बार, एक ही बार लिया। तो क्या बोलते हैं, जितना भी प्रीमियम लिया ना टेन परसेंट उसका क्या बोलते हैं, टेन परसेंट हम लोग मान लेंगे तुम्हारा Value of Supply. क्लियर है? उसके बाद में कि अगर समझो तुम लोग प्रीमियम ले रहे हो, हर साल ले रहे हो, लमसम में नहीं, हर साल ले रहे हो, तो समझो हर साल तुम लोग प्रीमियम ले रहे हो, कितना, five thousand rupees, five thousand, five thousand, five thousand, five thousand. तो सबसे पहले क्या होता है, फर्स्ट ईयर में ट्वेंटी फाइव परसेंट, फर्स्ट ईयर में कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट, फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना था, ट्वेल्व फिफ्टी। कितना था, ट्वेल्व फिफ्टी को हम लोग मानेंगे Value of Supply. और जो भी सबसिक्वेंट ईयर्स है, जो भी सबसिक्वेंट ईयर्स है ना, उसमें आप लोगों ने कितना मानने का, ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट। कितना मानने का, ट्वेल्व एंड हाफ, यानी कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि इसका आता है ये सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीज। ये क्या मानने का, Value of Supply, यानी कि ये हो गया आपका रिस्क वाला पार्ट, बाकी का हो गया आपका रिवॉर्ड वाला part. Is it clear? Is it clear? चलो हाँ, अगर पूरा का पूरा प्रीमियम तुम्हारा सिर्फ रिस्क कवर हो रहा, सिर्फ क्या कवर हो रहा, रिस्क, तो उसको ये रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। चलो उसके बाद में अगला पॉइंट क्या आता है, क्या बोलते हैं कि भैया अगर आप लोग एक तो ऑनलाइन स्टूडेंट्स जो भी लेक्चर देख रहे हैं प्लीज पहले कमेंट करो यहां तक समझा है क्या नहीं, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। चलो उसके अंदर अगर आप लोग बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हो सेकेंड हैंड गुड्स का, किसका कर रहे हो, सेकेंड हैंड गुड्स का अगर आप लोग बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हो, जिसके अंदर आप लोग माइनर प्रोसेसिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से नेचर ऑफ गुड्स चेंज नहीं हो रहा, जिसकी वजह से नेचर ऑफ गुड्स चेंज नहीं हो रहा, तो इमेजिन करो आप लोगों ने एक चीज खरीदी दस हजार में, या तो चलो एक एग्जांपल लेते कार का, आप लोगों ने एक कार खरीदी दो लाख रुपए में, कार को बेचा दो लाख बीस हजार में, तो आपका प्रॉफिट कितना हो गया बीस हजार। तो बीस हजार को मान लो Value of Supply. क्या मानोगे बीस हजार को Value of Supply. लेकिन सर एक बात बताओ ना, मैंने गाड़ी खरीदी दो लाख में और मैंने ये गाड़ी बेची वन लाख नाइन्टी थाउजेंड में, तो मेरा क्या value of supply minus ten thousand आएगा क्या, माइनस टेन थाउजेंड आएगा क्या? Answer is no. Value of supply negative रहा तो नेगेटिव बात को क्या करने का, इग्नोर, जैसे वो आपके मैसेज को करती है, मजाक कर रहा बट उसको क्या कर देने का, इग्नोर कर देने का। समझा क्या? चलो उसके बाद में किसकी बात चालू है, वैल्यू ऑफ टोकन, वाउचर और coupon which is redeemable against supply of goods और service shall be equal to the money of value of goods और सर्विस और बोथ रिडीमेबल। मतलब समझो मेरे पास एक कूपन था, वो कूपन था 25% ऑफ का, 25% ऑफ का मैंने कूपन लिया था लेट से बीस रुपए में, बट वो क्या बोलता था कि जितना भी तू बिलिंग करेगा उसका 25% हम लोग ऑफ देंगे। तो मैंने बिलिंग किया एक हजार का, ऑफ कितना मिल गया टू फिफ्टी रुपीज, तो Value of Supply कितना मानने का टू फिफ्टी रुपीज। ठीक है, उसके बाद मैं अगला पॉइंट किसकी बात करता हूं, rule 33, value of supply of service in case of pure agent. यानी कि कल जाके समझो आप लोग नहीं क्या फ्यूचर के सी ए, सी एस, सी एम ए वाले बच्चों, आप लोगों के पास एक क्लाइंट आया और क्लाइंट ने बोला सर सर एक छोटू सा कंपनी इनकॉर्पोरेट करके दो ना। तुम बोले ठीक है, कंपनी इनकॉर्पोरेट करने की मेरी फीस है दस हजार और आरओसी का पेमेंट करना है दो हजार, टोटल बारह हजार का खर्चा आएगा, दस हजार मेरे को दे दो, दो हजार आरओसी को पेमेंट कर दो। ये जो क्लाइंट था ना, बड़ा क्लाइंट था, क्लाइंट बड़ा था, बोला भाई इतना टाइम नहीं है अपने पास, मैं आपको पूरे बारह हजार रुपए देता, मैं आपको पूरे बारह हजार देता, अब आपके दस हजार को और आप मेरे भी आपके आरओसी को पेमेंट करो। बात को समझो, उसने आपको कितना पैसा दिया बारह हजार, तुमने उसको बोला था तू मेरे को दस हजार दे, तू दो हजार आरओसी को दे। बोला यार मेरे को नहीं जमने वाला है आरओसी को देने के लिए। तुम बोले अच्छा ठीक है, ये दो हजार मेरा इनकम नहीं है, मैं तेरे भी आप पे आरओसी को पेमेंट कर रहा, पैसा मेरा नहीं है, तेरे भी आप पे मैं आरओसी को पेमेंट कर रहा, तो मेरे Value of Supply में ये दो हजार रुपए को इंक्लूड नहीं करने का। समझा क्या? चलो सर रेट ऑफ एक्सचेंज कौन सा लेने का अगर अदर देन इंडियन करेंसी है तो, तो लेने का एप्लीकेबल रेट जो बोर्ड नोटिफाई करेगा सेक्शन 14 ऑफ कस्टम्स एक्ट के अंदर for the date of time of supply of such goods और services as in section 12 of the act. ठीक है, ये चलो ये आपके एग्जाम के लिए इतना रिलेवेंट नहीं है। फिर अगला पॉइंट किसकी बात करता, value of supply inclusive of tax. मतलब समझो अगर मैंने आपको बोला कि भैया मैंने एक प्रोडक्ट खरीदा 10,000 का, इसके ऊपर 28% gst लगाना है, कितना इजी है कैलकुलेट करना, 10,000 इंटू 28%। लेकिन अगर मैंने बोला मैंने एक आधी चीज खरीदी है 10,000 की which is including GST at the rate 28%, including GST at the rate 28%, तो कैलकुलेशन को समझो। देखो हंड्रेड रुपीज की चीज खरीदी, 28 gst भरा तो 128 बन गया मेरा टोटल प्राइस। तो अभी ये टोटल दिया है आपको इधर, ये टोटल कितना दिया है 10,000, तो ये अमाउंट कैसे निकालोगे आप, सिंपल है, 10,000 into 28 divided by 128। और ये अमाउंट कैसे निकालोगे आप लोग बाजू वाली, कितना इजी है, 10,000 into 100 divided by 128। Is it clear? समझा क्या? समझा क्या? चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो। बढ़ेंगी आगे, हो गया, स्कैनर करेंगी, स्वाहा। चलो 72 73 रीड करो फटाक से। चलो 72 क्या बोलता है, Value of Supply क्या रहेगा, value of supply transaction value, discount given after supply, क्या दे रहे हो, after supply is deducted if it is given as per agreement. Discount को इनवॉइस से लिंक करना चाहिए, आईटीसी को भी रिवर्स करना चाहिए। जी हाँ, सारी बातें होनी चाहिए, आंसर आएगा डी।
सब्सिडी कौन दे रहा है subsidy? Central government. Central government में दे रहा है तो इसको हमेशा क्या करोगे आप लोग? Not to be included in value of supply, कभी चाहे नहीं आएगा। फिर which of the following shall not be included in supply, क्या बोल रहे हैं? नॉट, नॉट में क्या नहीं आता? gst charge under this act नहीं आएगा। इन सबको अपन बोलते हैं एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन। क्या बोलते हैं अपन इसको? एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन, ये gst में आएगा। Which of the following though shown in bill will not be included in determination, मतलब बिल में दिया है फिर भी इसको नहीं लेंगे अपन। किसको नहीं लेंगे? डिस्काउंट को ना भैया, उसको तो एक्सक्लूड करते हैं ना अपन। फिर when supplier and recipient are not related and price is the sole consideration, दोनों बातें हो गई, ये रिलेटेड भी नहीं है, प्राइस सोल कंसिडरेशन है, तो Value of Supply अपन किसके हिसाब से करते हैं? ये करते हैं अपन इन सब के हिसाब से। ये बोलता कि 15(2 एंड 15(3 के हिसाब से करो, नहीं सॉरी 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 15(1 बोलता value of supply shall be transaction value if parties are not related. ये बोलता क्या क्या इंक्लूड करने का, ये बोलता क्या क्या एक्सक्लूड करने का। समझा क्या? फिर आ जाओ section 78, in respect of supplies notified by central government on recommendation of gst council. Supplies notified by government, उस केस में क्या बोला हुआ है? वैल्यूएशन किसके हिसाब से होगा? इन दोनों के हिसाब से होगा, सेक्शन 55 एंड रूल 32 के हिसाब से। फिर Value of Supply के अंदर क्या क्या नहीं आना चाहिए? एनी नॉन टैक्स ड्यूटीज वगैरह, अरे ये तो आना चाहिए। Interest, late fee for any consideration, ये भी आना चाहिए। Subsidy directly linked to price except subsidy provided by central government, हाँ ये नहीं आना चाहिए। क्यों नहीं आना चाहिए? ये भी आना चाहिए, सॉरी सॉरी ये भी आना चाहिए। तो क्या क्या आना चाहिए? ऑल ऑफ द अबव आना चाहिए। इधर पूछा हुआ है इंक्लूडेड, तो सब इंक्लूड होगा। When supplier and recipient are related person and price is not the sole consideration, तो वैल्यूएशन किसके हिसाब से करेंगे अपन? सेक्शन 15(4 यानी कि रूल 27 से लेके रूल 31 के हिसाब से करेंगे। Which of the following subsidy will not be included in transaction value? Subsidy by central government नहीं आएगा, बाय एनजीओ आएगा, सिर्फ किसका नहीं आएगा? सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट का नहीं आएगा। A film training institute has subsidized its course of account of subsidies received. Which of the following shall be included in value of supply? कौन सा आएगा? Subsidy from Cine Association Mumbai, subsidy from US government, subsidy from Warner Brothers of Hollywood, उधर के एक बहुत बड़ी कंपनी है फिल्म वाली, या ऑल ऑफ द अबव। इन सबको मैं Value of Supply में ऐड करूंगा। क्यों? क्योंकि देखो इधर क्या बोल रहे हैं, मैंने प्राइस को कम किया क्योंकि मेरे को सब्सिडी मिल रही, मतलब price directly link to price है मेरा सब्सिडी। बट सर गवर्नमेंट को तो ऐड नहीं करने का ना, हाँ इंडियन गवर्नमेंट नहीं करने का, वो बाहर वाला है उसको ऐड करना पड़ेगा।
फिर लैपटॉप आपने कितने में सप्लाई किया? 40,000। उसके साथ में आपने क्या दिया? एक प्रिंटर दिया, बार्टर में आप लोगों ने प्रिंटर दिया, that is manufactured by the recipient. Value of printer कितना है? 4000, but open market value of laptop is not known. तो सिंपल है, मैंने कितना पैसा दिया? 40,000 दिया, 4000 का प्रिंटर दिया। Value of supply कितना मानने का? 44,000। कितना मानने का? 44,000। ठीक है। रूल 28 किसकी बात करता? डिस्टेंट पर्सन नहीं तो रिलेटेड पर्सन के। आंसर क्या आएगा? C all of both of the above. If lottery is not sold or to be sold in any state other than organizing state, then lottery is treated as lottery dash by state government. क्या मानते हैं उसको? Lottery run by state government मानते हैं। If the supply of lottery, supply of lottery किसके अंदर कवर्ड है? Supply of goods. किसके अंदर कवर्ड है? Supply of goods, because goods means every kind of movable property other than money and securities but including actionable claim. तो लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग किसके अंदर आता है? Supply of goods. किधर दिया हुआ है? Section 252। As per notification number 2 by 2017, the supply of lottery is exempt from GST if, क्या कंडीशन पूरी होनी चाहिए? Supplier of lottery is any person other than government. The appropriate GST was paid when lottery was supplied by government to authorized dealer. तो अगर ये दोनों बातें कंडीशन फुलफिल होती तो lottery is exempt from GST. Which of the following statement are correct? Section 88 के हिसाब से, सॉरी क्वेश्चन नंबर 88 क्या बोलता है? Which of the following statement is correct? Section 15 prescribe different provision for valuation of goods. ना रे बाबा, सेम ही तो है। CGST and IGST have different provision for valuation नहीं रे। हाँ, section 15 of CGST prescribe same set of provision for valuation of good. ये आंसर हो गया आपका बराबर। Shivani Enterprises has sold goods with a list price of 40,000 to a customer. A discount of 10% is given to customer which is reflected in invoice to arrive at the final price of 36,000. Transaction value कितना हो गया? 36,000. X Limited and Y Limited person, X Limited and Y Limited are related person. बताया भाई ये दोनों related है। X Limited sold goods to Y Limited at 80,000. The similar goods sold by X Limited in the open market value are 1,25,000. Is valuation possible as per 15.1? Answer is no. No बोला मतलब ये चला गया, ये चला गया। Also find out the applicable provision. Market में 125 में बेचते ना, तो मेरे को भी, मेरे को भी 125 में देने का ना। 80,000 में तुमने ही दिया, तुमने ट्रांजैक्शन किया, बट सेक्शन 15 के हिसाब से वैल्यूएशन होगा ही नहीं।
The US three thousand dollar are converted into UK twenty two hundred. RBI rate कितना दिया हुआ है यूएस डॉलर का 63, यूके पाउंड का दिया है 85। Value of supply कितना आएगा? सिंपल है, इसका आंसर आप लोग निकालो। थ्री थाउजेंड डॉलर है इंटू सिक्सटी थ्री करो, ट्वेंटी टू हंड्रेड इंटू एटी फाइव पाउंड करो, इधर एक अमाउंट आएगा, इधर एक अमाउंट आएगा, ये समझो ए, ये समझो बी, लोअर लो, किसका लोअर? ए ऑब्लिक बी, जो भी लोअर आएगा उसको वन परसेंट से मल्टीप्लाई करके मुझे इमीडिएटली आंसर चाहिए। क्या आ रहा है क्वेश्चन 95 का, 91 का आंसर? मैं आप लोगों के आंसर का वेट कर रहा, जल्दी से आंसर बताओ। आया क्या आंसर? मेरे को आंसर चाहिए, जल्दी जल्दी आंसर दो, कमेंट करो फटाफट। चलो क्या हो गया, कैलसी लेके नहीं बैठे हो क्या? देखो आंसर कैलकुलेट कर लो, 1870 आंसर आना चाहिए आपका। फिर mister A and travel agent has provided the following details. Basic fare domestic का, डोमेस्टिक में कितना? पांच टक्का, इंटरनेशनल में कितना? दस टक्का। पांच लाख का पांच टक्का फिफ्टी थाउजेंड मतलब twenty five thousand plus one lakh fifty thousand, total कितना आ गया? वन सेवेंटी फाइव। कर दो आंसर को मार्क वन सेवेंटी फाइव, ठीक है। चलो फिर Vinod is an a travel agent for the month of March twenty eight, he has collected बाईस lakh twenty two lakh basic fare for domestic, thirty lakh for international booking. Value of supply कितना आएगा? सिंपल, ट्वेंटी टू लाख का डोमेस्टिक में फाइव परसेंट मतलब कितना आता? ट्वेंटी टू लाख का वन लाख टेन थाउजेंड और थ्री लाख कितना आता? फोर लाख टेन थाउजेंड। आंसर आएगा फोर लाख टेन थाउजेंड। क्लियर है? कोई बात नहीं समाट, इट्स ओके। फिर देखो Santosh interiors have charged three lakh seventy seven thousand six hundred from the client in respect of services provided for the month of February. The rate of gst is eighteen percent, the amount is including gst. तो सिंपल है, मेरे को क्या निकालना है? अमाउंट ऑफ टोटल टैक्स। देखो सौ रुपए की चीज रहती है, अठारह रुपए टैक्स लगता तो एक सौ अठारह आता। इधर बोला three lakh seventy three lakh seventy seven thousand six hundred दिया हुआ है, इसको निकालना है। कैसे कैलकुलेट करोगे आप लोग? Three seven seven six hundred into eighteen divided by one one eight करो। ये करके मेरे को आंसर जल्दी से बताओ क्या था, जल्दी जल्दी बताओ।
ऑनलाइन स्टूडेंट्स मेरे को सबका कमेंट में आंसर जरूर चाहिए। चलो ठीक है, next, Goa government has issued 1600 ticket of the Mahalakshmi weekly lottery. Face value कितना है? 1000। ऑफिशियल गैजेट का प्राइस है 800। क्योंकि गवर्नमेंट ने इशू किया, इन दोनों का हाईएस्ट ले लो। To Bhuvan Limited, who is one of the lottery distributor, this lottery can be sold by Bhuvan even outside India. Applicable rate is 28%. Value of supply कितना मानने का? क्या बोल रहे हो वो लोग? What is the value of supply? तो सबसे पहले 1000 और 800, whichever is higher, मतलब कितना आ गया ये 1000। कितना आ गया? 1000। तो 1000 इंटू कितनी टिकट्स है? 1600। तो Value of supply कितना आ गया? 16 लाख। आंसर क्या आएगा? सी। चलो, as per sub rule 3 of rule 31 A, the value of supply of actionable claim in the form of gambling, horse racing shall be dash of the amount paid to totalisator. Totalisator को पेमेंट किया तो 100% तुम्हारा मानने का Value of Supply, उसके ऊपर 28% gst को पे करने का। और अगर ये गवर्नमेंट रहता तो आंसर क्या आता? 100 डिवाइडेड बाय 128। ठीक है। Which of the following is treated as incidental expenditure under section 15(2)(c)? Commission भी लेने का, पैकिंग भी लेने का, पेमेंट चार्जेस भी लेने का। आंसर आएगा all of the above. The selling price of a notebook is rupees 50. For notebook sold to a student in government, company uses CSR fund to pay the seller 30 rupees so that student can pay only 20 rupees per notebook. देखो नोटबुक का प्राइस कितना है? 50। स्टूडेंट से कितना ले रहे हैं? 20। 30 रुपए का डायरेक्टली लिंक टू सब्सिडी है। 30 रुपीज का सब्सिडी क्या है? डायरेक्टली लिंक टू प्राइस है। एक नोटबुक के पीछे 30 रुपीज, तो Value of Supply कितना आएगा मेरा? 50। कितना आएगा? 50 आएगा। क्लियर है क्या? देखो, a supply price at 10,000 is made at a credit period of 1 month for the payment. Thereafter, interest of the 12% is charged. The payment is received after 3 months. After the lapse of 3 months from the date of supply, the amount of 12% per annum is charged. तो ये जो भी 300 रुपए का इंटरेस्ट है उसको क्या करोगे आप लोग? Value of Supply में ऐड करोगे, इंक्लूड करोगे। ठीक है, चलो लास्ट पॉइंट, Chitra Advertisers conceptualized and designed the advertising campaign for a new product launched by New Moon Private Limited. Consideration कितना था? 5 lakh. Chitra owed 20,000 to one of its vendor in relation to advertising service provided by to New Moon. Such liability was discharged by its client. Delayed payment of consideration thus paid was 12712 as interest. Assuming the taxable rate to be 18%, क्या आएगा Value of Supply? सबसे पहले आएगा 5 लाख, उसके बाद में कितना दिया 20,000, इसके बाद में कितना दिया 12712, तीनों का ऐड कर दो 532712। आंसर क्या आएगा मेरा? आंसर आएगा ऑप्शन ए। ये बन जाएगा Value of Supply. Is it clear? लगभग 50 मिनट्स सारा Value of Supply in detail आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। वीडियो पसंद आया रहेगा तो प्लीज लाइक करना, कमेंट करना, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देना। ऑल द बेस्ट, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में विद प्लेस ऑफ सप्लाई।